दोस्तों, हिमगार्ड आर ओ स्केल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मुझे तकरीबन 20 साल हो गए हैं water filter का काम करते हुए। मैं चाहता हूं कि जो भी मेरा एक्सपीरियंस है आप लोगों के काम आए। अगर आप काम सीखना चाहते हैं तो अभी ये चैनल सब्सक्राइब करें और डे बाय डे ये वीडियोस आप देखते जाएं। दोस्तों, जो आज की प्रॉब्लम है कि आर ओ बार बार टक टक कर रहा है और अलग सी एक आवाज़ आ रही है।
तो दोस्तों, ये आवाज़ आपने भी सुनी होगी। इसके अलावा एक प्रॉब्लम और कस्टमर ने बताई कि उनके पानी का टेस्ट जो है पहले से थोड़ा चेंज हो गया है। तो दोस्तों, जब भी टेस्ट की बात आती है वो एक अलग प्रॉब्लम है, और जो अंदर एक टक टक की आवाज़ आती है या फिर अलग तरह की sound की आवाज़ आती है वो एक अलग प्रॉब्लम है। तो पहले हम चेक करेंगे कि प्री filter में कोई दिक्कत तो नहीं है जिसकी वजह से ये पानी का फ़्लो कम हो गया हो और टक टक की आवाज़ आ रही हो। तो चलिए शुरू करते हैं स्टेप बाय स्टेप। सबसे पहले हम प्री filter खोलेंगे और खोल कर देखेंगे कि इसमें क्या प्रॉब्लम है, क्या इसका फ़्लो सही है। दोस्तों, इसको खोलने का बहुत आसान तरीका है। नॉर्मली तो आराम से खुल जाता है, लेकिन अगर बहुत ज़्यादा टाइट हो या बहुत दिनों के बाद खोला जाए तो इतना आसान नहीं होता है। इसको खोलने का तरीका मैं एक बार आपको बता देता हूँ। अगर नॉर्मल तरीके से filter ना खुलता हो तो सबसे पहले आपने एल्बो खोलनी है और नीचे से रिंग स्पैनर फिट करना है प्री filter के नीचे से, और एक अच्छा मजबूत पेचकस लेना है आपने। और पेचकस की मदद से जितना भी ज़्यादा मुश्किल हो, टाइट हो, प्री filter आराम से खुल जाता है, जैसे कि आप देख रहे हो। तो अब आप कंडीशन देखिए प्री filter की। अभी एक दोस्त हमारा पूछ रहा था क्या सर हम इस प्री filter को दोबारा यूज़ कर सकते हैं? अगर ऐसी कंडीशन हो फिर मत कीजिए, क्योंकि इसमें तो बहुत सारा एक पीलापन, डस्ट पार्टिकल्स बहुत ज़्यादा जमे हुए हैं। तो इससे बेहतर है इसको नया। और इसके अंदर का पानी भी देखिए एक अलग तरह का है, जैसे आयरन वगैरह हो पानी में, ऐसा पानी है। दोस्तों, जब भी आप काम करो दिल से करो, तो इसको अच्छी तरह से आप वॉश करो, प्री filter को भी अच्छी तरह से साफ़ कीजिए और अच्छी तरह से उसको धोकर दोबारा उसमें कैंडल डालनी है। दोस्तों, प्री filter को अच्छी तरह से टाइट करने के लिए रिंग स्पैनर का यूज़ करें और पेचकस पेचकस का यूज़ कर सकते हैं आप, क्योंकि अगर ये अच्छी तरह से टाइट नहीं होगी फिर लीकेज की प्रॉब्लम आ सकती है। ओ रिंग का भी ख्याल रखें, ओ रिंग भी आपने ज़रूर डालना है। पहले हम इसकी एक बार एल्बो लगा दें और इसको अच्छी तरह से टाइट कर दें। दोस्तों दोस्तों अब हमारा मेन काम हो गया है। अब हम प्री filter को हैंग करेंगे और उसमें जो एयर बबल्स होते हैं पीपी स्पन में, उसको हमने बाहर निकालना है। तो उस सबसे पहले इनपुट पर कनेक्शन कीजिए रॉ वाटर सप्लाई का, जिसको आपने प्योरीफाई करना है।
सेडिमेंट filter जो फाइव माइक्रोन के ऊपर के होते हैं वो यहाँ ट्रैप होते हैं दोस्तों। अब पानी की सप्लाई देते हैं और अब यहाँ से कुछ टाइम हम वेट करते हैं। ये जो प्री filter इसको भरने के लिए थोड़ा टाइम लगता है, उसके बाद फिर पानी बाहर आएगा और साथ में एयर बबल्स भी बाहर निकल जाएंगे। तो चलिए वेट कर लेते हैं थोड़ा सा। ये इसका स्टैंडर्ड साइज़ जो होता दोस्तों होता है पी पी स्पान का, वो होता है दस इंच का, और जो प्री filter का होता है वो होता है बारह इंच का। तो जैसे ही पानी निकले तो डेढ़ दो मिनट इसको ऐसे ही चलने दें और उसके बाद आप आगे आरओ सिस्टम की सप्लाई लगाएं। ये देखिए दोस्तों, अब पानी आ गया। आप इसको एक डेढ़ मिनट चलने के बाद दोबारा आगे आरओ के साथ सप्लाई दें। दोस्तों वन बाई एट साइज़ की पाइप यहाँ यूज़ होती है और जो एल्बो यूज़ होती है वो होती है वन बाई फोर साइज़ की। तो अब हमारा सारा काम हो गया है। अब हम नेक्स्ट देखेंगे पानी की टीडीएस कितनी आ रही है। दोस्तों पानी की जो नॉर्मल टीडीएस हम पीते हैं 50 ppm to 150 ppm अक्सर रखी जाती है, जो सेहत के लिए ठीक है। और अब हम फाइनल टीडीएस चेक कर लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, अभी हमने सैंपल लिया है और टीडीएस देखते हैं कि कितनी आ रही है। दोस्तों ये आ रही है 103 ppm, तो ये टीडीएस बिल्कुल सही है, आप पी सकते हैं। दोस्तों सेकंड कंप्लेंट थी उनकी कि पानी का टेस्ट नहीं सही आ रहा है, तो उसके लिए हम कार्बन filter चेंज करेंगे और वो नेक्स्ट वीडियो में हम आपको बताएंगे। इसके अलावा प्री filter खोलने के और क्या तरीके हैं इसके बारे में, तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you.